दोस्तो अगर आपने ये दोहे पूरे सुन लिये तो ये गारंटी है कि आप कभी भी जीवन में बिमार नहीं पड़ेंगे तो आईए हम पहले दोहे से शुरुवात करते हैं पहला दोहा है पानी गुड में डालिये बीत जाए जब रात सुबा छान कर पीजिये अच्छे हों हालात उर्जा मिलती है बहुत पिएं गुन-गुना नीर कब जखत्म हो पेट की मिट जाए हर पीर प्राते काल पानी पिएं घूंट-घूंट कर आप बस दो-तीन गिलास हैं हर ओशधी का बाप ठंडा पानी पियो मत करता कुरूर प्रहार करे हाज में का सदा ये तु बंटा धार भोजन करे धर्ती पर अल्थी पल्थी मार चबा चबा कर खाये वैदन ज्हांके द्वार प्राते काल फल रसलो दो पहर लसी छाच सदा रात में दूद पी सब रोगों का नाश प्राते दो पहर लीजिये जब नेमित आहार तीन मिनट की नींद लो रोगन आवें द्वार भोजन करके रात में घूमें कदम हजार डाक्टर ओजहा वैद का लुट जाए व्यापार घूंट घूंट पानी पियें रहे तनाव से दूर ऐसी डीटी या मोटा पा होवें चकना चूर रक्त चाप बढ़ने लगे तब मत सोचो भाए सोगंध राम की खाई के तुरंत छोड़ दो चाए सुबा खाईए कुवर सा दोपैर यथा नरेश भोजन लीजे रात में जैसे रंक नरेश देर रात तक जागना रोगों का जन्जाल अपच आँख के रोग संग तन भी रहे निढाल सत्तर रोगों को करे चूना हमसे दूर दूर करे ये बांजपन सुस्ती अपच हुजूर भोजन करके जो हिये केवल घंटा डेड़ पानी इसके बाद पी ये ओशधी का पेड़ अलसी तिल नारियल घी सरसूं का तेल यही खाईये नहीं तो समझो हार्ट फेल पहला स्थान सेंधा नमक पहडी नमक सुजान स्वेत नमक है सागरी ये है जहर समान एल्मूनियम के पात्र का करता जो उप्योग आमंत्रित करता सदा वहे अड़तालिस रोग फल या मेठा खाई के तुरंत न पीजे नीर ये सब छोटी आंत में बनते विशधर तीर चोकर खाने से सदा बढ़ती तन की शक्ती गेहूं मोटा पीसिये दिल में बढ़े विरक्ती रोज मुलेटी चूसिये कफ बाहर न जाए बने सुरीला कंठ भी सबको लगत सुहाए भोजन करके खाईये सौफ गुड अजवान पत्थर भी पच जाएगा जाने सकल जहान लोकी कारस पीजिये चोकर युक्त पिसान तुलसी गुड सेंधा नमक हिरदै रोग निदान चैत्रमा हमें नीम की पत्ती हर दिन खावें जवर डेंगू मलेरिया बारह मील भगावें सितम गरम जल से कभी करिये मत्सनान घट जाता है आत्म बल नैनों को नुक्सान हिरदै रोग से आपको बचना है श्रिमान सुरा चाय या कॉल ड्रिंक कामत करिये पान तुलसी का पत्ता करे यदी हर दम उप्योग मिट जाएं हर उम्र में तन के सारे रोग